नमस्कार आप देख रहे हैं वीके न्यूज और मैं हूँ आपके साथ शुभम गुपता क्रिकेट का महाकुम शुरू हो चुका है जिसका पूरे विश्व को बेस सबरी से इंतिजार था वर्ल्ड कप के लिए भारती टीम को अपना पहला मैच 5 जून को साथ अफ्रीका के खिलाफ खेलना है लेकिट इनी सभी के बीच भारती टीम के स्चार ओल लाउंडर रविंद्र जडेजा ने ICC से बाचीत के दोरांग पूरी भारती टीम के कई बड़े राज खोले हैं पूछे जाने पर जडेजा ने पूर्फ कपतान महिंद्री सिंग धोनी को सबसे खराब डांसर बताया इसके बाद उनसे पूछा गया कौन सा खिलाडी सबसे ज़्यादा सेलफी लेता है इस पर जडेजा ने मुझो पर ताओ देने वाले टीम इंडिया के गबबर शिकरधवन का नाम लिया और इसके बाद जब उनसे पूछा गया कि उनका कौन सा टीम में ट्रोमेंटिक कोमेडी देखना बसंद करता है तो इस पर जडेजा का जवाब था जस्बीरीद बुमरा उन्होंने बताया कि युजवेंदर चैल सबसे जादा खुद को गूगल करते हैं साथी साथ सुबा वैक मूफ फुलाए भी रहते हैं और जडेजा ने बताया कि रोहिद शर्मा को कुछ भी काम करने से पहले कौफी चाहिए होती है और वे बस को भी अक्सर देड से ही पकड़ते हैं इसके अलावा कोली के लिए जडेजा ने बताया कि वे हर वक्त जिम्मे रहना पसंद करते हैं जड़ेजल से पहले टीम के उप कपतान रोहित शर्मा ने भी टीम को लेकर कई बड़े राज खोले थे जिसमें की रोहित से सवाल पूछे जाने पर कि सबसे गंदा रूममेट कौन है तो रोहित ने शिखर धवन का नाम लिया और कहा कि वे बहुत गंदे रहते हैं रोहित शर्मा ने धवन ही नहीं बलकि हार्दिक पांडय के बारे में भी कई खुलासे किये रोहित शर्मा ने कहा कि हार्दिक पांडय सबसे जादा सेलफी कीजते हैं और इसके अलावा रोहित ने हार्दिक पांडय को खराब डांसर भी बताया और कहा कि हार्दिक अक्सर पूरी आदतों के बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में बताएं, वल्लकब से जूड़ी पलपल की खबर को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर हमसे जूड़े रहें, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेर करना न भूले, धन्यवाद